अब पैसा नहीं है बाधा, बस पढ़ने का हो पक्का इरादा नमस्कार मैं होनी धीजा और आप देख रहे हैं जियेस नियूज आईए सुरात करते बिहार के दस फटाफट बड़ी खबरों के साथ निगरानी विभाग के हथे चड़ा सिविल सर्जन कारियालै का प्रधान लिपिक 49,500 रुपे घूस लेते रंगे हाथ हुआ गिरपतार निगरानी अन्वेशन ब्यूरो को बड़ी सफलता हाथ लगी है निगरानी की टीम ने सिविल सर्जन कारियालै पेतिया के प्रधान लिपिक कुमार संभू शरन सिंग को 49,500 रुपे रिश्वत लेते रंगे हाथ गिरपतार कर लिया है जदियू उम्मीदवार का भारी बिरोत काला जंडा दिखा कर नियोजित सिख्षकों ने लगाया नितिस मुर्दावात के नारे बिहार विधान सभा और विधान पार्षत के चुनाव को लेकर उम्मिद्वार अपने अपने निर्वाचन छेत्र में प्रचार प्रसार कर रहे हैं इस दोरान शत्ताधारी दल के नेताओं और NDA समर्थित उम्मिद्वारों को लोगों की नाराजगी का भी शामना करना पड़ रहा है बिहार में आज फिर मिले कोरोना के 1326 नए मरीज राजजी में पॉजिटिव मरीजों का आंकड़ा पहुंचा 1,99,59 बिहार में कोरोना संक्रमन की रफ्तार अब धीमी हो गई है लेकिन इसके बाबजोद भी हर रोज हजारों की संक्या में पॉजिटिव मरीज मिल रहे हैं स्वास्त विवा की ओर से ताज्या अपडेट जारी करते हुए उन्होंने निर्देश दिया है कि बिहार में 1326 कोरोना पॉजिटिव लोग मिले हैं इसके साथ हैं राज्य में कोरोना संक्रमित की शंख्या बढ़कर 1,99,549 हो गई है बिहार में फिलहाल 11,964 कोरोना के एक्टिव मरीज मिले हैं कोरोना संक्रमित अजे मंडल पहुंचे जदियू प्रत्यासी के नामांकर में भागलपुर में कोरोना पॉजिटिव संसद अजे मंडल मंगलवार को नातनगर विधानसवा छेत्र के जदियू के उमीदवार लक्ष्मी कांत मंडल के नामांकर में पहुँच गए उस समय सांसद और विधायक समर्थकों के साथ बड़ी संक्या में पार्टी के कारिय करता मौजूद थे ऐसे में नामांकर में पहुँचे पार्टी प्रत्यासी समित अन्य समर्थकों की बेचनी बढ़ गई फिलहाल सांसद अजे मंडल कोरेंटाइन हो गए है जेपी नड़ा की रैली को लेकर बीजेपी के कई नेताओं पर एफायर सोसल डिस्टेंसिंग का नहीं हुआ था पालन 11 अक्टुवर को बीजेपी के राष्ट अध्यक्ष जेपी नड़ा ने बीजेपी की चुनाव प्रसार की सुरवात की थी बोध गया में रैली को शंबोदित किया था इस दोरान सोसल डिस्टेंसिंग की धजियां उड़ाई गई थी इसको लेकर गया के सिविल साइंस स्थाना में केस दर्ज कर लिया है दवा कमपणी की निर्देशक ने आतंकीगे खाते में भेजा पैसा पटना के कई ठीकानों पर NIA की शापे मारी पटना के कुलुम पुरम इलाके में रहने वाले एक दवा विवसाई की निर्देशक आतंकियों के खाते में पैसा डाला करता था इसका लिंक मिलने के बाद NIA ने पटना के कई उसके ठिकानों पर शापे मारी की है नियोजित सिक्षकों को परमानेंट करेंगे टेजस्वी बोले समान काम की बदले समान वेतन दूंगा विधान सवा चुनाओं को लेकर सभी पार्टियों प्रचार प्रसार में जुड़ गई है वैशाली जीले के रागोपुर विधान सवा सीट से नामांकन करने के बाद तेजस्वी आदब ने एक बड़ा ऐलान किया है तेजस्वी ने एक बड़े वोट बैंक पर निशाना लगाया है उन्होंने नियोजित सिक्षकों के लिए बड़ा ऐलान किया है तेजस्वी ने कहा है कि उनकी सरकार आने पर नियोजित सिक्षकों की शेवा नियमित धारा 370 पर बयान देकर बुरेफसे फारुक अब्दुला बिहार की इस अदालत में देश द्रोह का केस दर्ज जमुएन कस्मीर आर्टिकल 370 के बारे में अपने बयान को लेकर जमुएन कस्मीर के पुर्व सीएम फारुक अब्दुला बुरेफस गया है बिहार की मुझपरपूर कोट में उनके खिलाफ देश द्रोह का मुकतमा दर्ज किया गया है मुझपरपूर सीजेएम कोट ने इस मामले की गंभीरता को देखते वे वाद को स्विकार कर लिया है और सुनवाई के लिए 21 अक्टुवर की तारिक तै कर दी है अधिपुरा से चुनाव लड़ेंगे पपू यादव तेजस्वी ने रागोपूर से क्या नामांकन बिहार में बुधवार को चुनाव प्रचार तेज होता दिख रहा है आज मुख्य मंत्री एवन जनतादल युनाइटेट के अध्यक्ष नितिस कुमार चार जनसभाओं के साथ अपनी एक्चुल रैलियों की सुर्वात की है नितिस कुमार की जनसमाएं बाका के अमरपूर भागलपूर की सुल्तान गंज मुंगेर के ततारपूर में हो चुकी है इसके बाद अव्वेपटना के मुकामा में जनसभाग कर रहे हैं उधर राष्ट्य जनता दलके मनीताम वा महात गठवंधन की मुख्यमंत्री चहरा तीजस्वी यादव ने रागोपूर सीट से हाजिपूर में नामांकन दाखिल कर दिया है